आकाशवाणी मध्यप्रदेश से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं राना शाहिद। पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रदेश में संभागों, जिलों और तहसीलों का नए सिरे से होगा सीमांकन, सरकार ने परिसीमन आयोग का किया गठन। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने बीना में कहा, राज्य में जल्द शुरू होगी एयर कार्गो सेवा। प्रदेश में आज अलग अलग जगह पानी में डूबने से नौ लोगों की हुई मृत्यु। और एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी टूर्नामेंट में भारत ने जापान को पांच एक से हराया। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में संभागों, जिलों और तहसीलों का सीमांकन नए सिरे से किया जाएगा। इसके लिए सरकार ने परिसीमन आयोग का गठन कर दिया है। तीन सदस्यीय आयोग का अध्यक्ष रिटायर्ड एसीएस मनोज श्रीवास्तव को बनाया गया है। सदस्यों के नाम पर फैसला बाद में लिया जाएगा। आम लोग इस आयोग को अपने क्षेत्र की प्रशासनिक संरचना को लेकर सुझाव दे सकेंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने आज बीना रवाना होने से पहले एक वीडियो जारी कर यह जानकारी दी।
जिले तो बढ़ गए हैं, लेकिन जिलों की अपनी अपनी सीमाएं कम ज्यादा है या कई विसंगतिपूर्ण है। कई लोगों को बहुत दूर जाना पड़ता है जिला मुख्यालय, जबकि पास का जिला बहुत पास में है उनके। कई संभाग बड़े छोटे हो गए। ऐसे कई विसंगतिपूर्ण व्यवस्था के लिए हमने परिसीमन आयोग एक नया बनाया है। इस परिसीमन आयोग के माध्यम से नजदीक के स्थान को नजदीक के जिले से जुड़वा करके जनता की बेहतरी के लिए जो अच्छा हो सकता है वो जरूर करना है।
मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने आज बीना में आयोजित कार्यक्रम में लाडली बहना योजना के तहत एक करोड़ उनतीस लाख महिलाओं के खातों में एक हजार पांच सौ चौहत्तर करोड़ और पचपन लाख सामाजिक सुरक्षा पेंशन लाभार्थियों को तीन सौ बत्तीस करोड़ से अधिक की राशि जारी की। मुख्यमंत्री ने कार्यक्रम में लगभग दो सौ पंद्रह करोड़ रुपए की लागत के विभिन्न विकास कार्यों का लोकार्पण व भूमि पूजन भी किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि मध्यप्रदेश को व्यापार का केंद्र बनाने के लिए जल्द ही मध्यप्रदेश सरकार एयर कार्गो की सुविधा शुरू करने वाली है। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार ने हर संभाग में औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने का दृढ़ संकल्प लिया है। इसी दिशा में आगामी रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव 27 सितंबर को सागर में आयोजित की जाएगी। उन्होंने केन बेतवा नदी लिंक परियोजना में छूट गए सभी एक सौ उनतीस गांवों को भी इस योजना से जोड़ने की जानकारी दी। मुख्यमंत्री ने बीना पेट्रोकेमिकल और रिफाइनरी विस्तार परियोजना के मॉडल का अवलोकन किया।
समर्थन मूल्य पर धान, ज्वार एवं बाजरा उपार्जित करने के लिए किसानों को पंजीयन में किसी भी प्रकार की समस्या आने पर त्वरित समाधान किया जाएगा। इसके लिए विभिन्न स्तर पर समितियों का गठन किया जा रहा है। किसानों का पंजीयन 19 सितंबर से 4 अक्टूबर तक होगा। खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण मंत्री गोविंद सिंह राजपूत ने कहा कि पंजीयन में किसानों को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। उन्होंने बताया कि तकनीकी समस्याओं के समाधान के लिए जिला स्तर पर जिला सूचना अधिकारी एनआईसी के नेतृत्व में टीम गठित की जाएगी। एक समिति राज्य स्तर पर भी गठित होगी। राज्य एवं जिला स्तर पर कंट्रोल रूम भी बनाए जाएंगे। सर्वोच्च न्यायालय ने आज केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई को कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में प्रशिक्षु डॉक्टर से दुष्कर्म और हत्या के मामले की जांच पर 17 सितंबर को एक ताजा रिपोर्ट देने का निर्देश दिया है। मुख्य न्यायाधीश धनंजय चंद्रचूड़ के नेतृत्व वाली खंडपीठ ने सीबीआई के लिए पैरवी करने वाले सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता द्वारा सीलबंद कवर में पेश रिपोर्ट का भी आज अध्ययन किया। केंद्र ने देश के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को मंकी पॉक्स के सभी संदिग्ध मामलों की जांच और परीक्षण करने को कहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव अपूर्व चंद्र ने मंकी पॉक्स से संबंधित विश्व स्वास्थ्य संगठन की अंतर्राष्ट्रीय जन स्वास्थ्य आपात की घोषणा की। मंत्रालय ने अपने परामर्श में मंकी पॉक्स को लेकर जागरूकता बढ़ाने तथा लोगों में फैले डर को रोकने के लिए निवारक उपाय अपनाने पर बल दिया है। स्वास्थ्य कर्मियों, विशेषकर चर्म यौन संचरित बीमारियों के क्लिनिक तथा राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन के क्लिनिक को स्वास्थ्य प्रोटोकॉल का पालन करने को कहा गया है। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी मध्य प्रदेश से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार bulletin YouTube, x platform और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot G O V dot in पर अथवा news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI इस महीने की 29 तारीख को आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश और दुनिया भर के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। यह इस मासिक रेडियो कार्यक्रम की 114वीं कड़ी होगी। श्रोता इस महीने की 27 तारीख तक टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य एक एक सात आठ शून्य शून्य पर कार्यक्रम के लिए सुझाव भेज सकते हैं। इसके अलावा 1922 पर मिस्ड कॉल देकर एसएमएस पर मिले लिंक से भी सुझाव भेजे जा सकते हैं। NARENDRAMODI ऐप या माई जीओवी ओपन फोरम के जरिए ऑनलाइन भी सुझाव दिए जा सकते हैं।
भोपाल के गांवों में 17 सितंबर को विशेष सफाई अभियान चलाया जाएगा। गौरतलब है कि स्वच्छता ही सेवा अभियान की दसवीं वर्षगांठ के तहत 17 सितंबर से 2 अक्टूबर तक स्वच्छता पखवाड़े का आयोजन किया जाएगा। इसके अंतर्गत स्वभाव स्वच्छता, संस्कार स्वच्छता की थीम पर स्वच्छता ही सेवा अभियान चलाया जाएगा। अभियान को लेकर आज जिला पंचायत सीईओ ऋतुराज सिंह ने एक बैठक की। प्रदेश में आज अलग अलग जगह पानी में डूबने से नौ लोगों की मृत्यु हो गई। विदिशा जिले के अंतर्गत बेतवा नदी एवं अन्य स्थानों पर डूबने से एक एसएएफ आरक्षक सहित पांच लोगों की मृत्यु हो गई। वहीं दमोह जिले के नोहटा थाना क्षेत्र के डूमर गांव के तालाब में डूबने से दो बहनों सहित चार बालिकाओं की मृत्यु की खबर है। सरकार ने सभी के परिजनों को चार चार लाख की आर्थिक सहायता देने की घोषणा की है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने दिवंगतों की पुण्यात्माओं को शांति देने और परिजन को यह वज्रपात सहन करने की शक्ति देने की प्रार्थना की है। उन्होंने प्रदेशवासियों से अतिवृष्टि के कारण नदियों का जलस्तर बढ़ने की स्थिति में सावधानी बरतने एवं सुरक्षित रहने की अपील की है। प्रदेश में मानसून कहीं कम और कहीं ज्यादा सक्रिय है। भोपाल के कुछ इलाकों में आज सुबह बूंदाबांदी के बाद तेज धूप निकली है। वहीं शाजापुर में आधे घंटे जमकर पानी गिरा। मौसम विभाग ने आज अनूपपुर, डिंडौरी, मंडला और बालाघाट में अति भारी बारिश होने का अनुमान जताया है। वहीं 25 से ज्यादा जिलों में भी बारिश हो सकती है। चीन में एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी टूर्नामेंट में आज भारत ने जापान को पांच एक से हरा दिया। वर्तमान चैंपियन भारत की टूर्नामेंट में यह लगातार दूसरी जीत है। भारत की ओर से सुखजीत ने दो, अभिषेक संजय और उत्तम सिंह ने एक एक गोल किया। पहले मैच में कल भारत ने मेजबान चीन को तीन शून्य से हराया था। अब कुछ समाचार संक्षेप में। नर्मदापुरम में आज सुबह एक ट्रैक्टर रेलवे ट्रैक क्रॉस करते समय पटरी पर फंस गया। इसी बीच सोमनाथ एक्सप्रेस ट्रेन आ गई। लोको पायलट ने खतरे को भांपते हुए सूझबूझ से काम किया और ट्रेन रोक ली। शाजापुर जिला अस्पताल में आज विश्व फिजियोथेरेपी दिवस पर वृद्धजनों के लिए फिजियोथेरेपी शिविर का आयोजन किया गया। अशोकनगर में कल विश्व आत्महत्या निषेध दिवस का आयोजन शासकीय महाविद्यालय अशोकनगर में किया जाएगा। खंडवा में श्वेतांबर जैन समाज के पर्युषण पर्व का आज समापन हुआ। इस अवसर पर टपाल चाल स्थित महावीर भवन में सामूहिक क्षमा याचना पर्व मनाया गया। कैप्टन सुमीत सिंह सेवानिवृत्त जिला सैनिक कल्याण अधिकारी 11 सितंबर को मुलताई दौरा पर रहेंगे। इस दौरान वे दोपहर 12 बजे से 1 बजे तक जनपद पंचायत के सभा कक्ष में भूतपूर्व सैनिकों, दिवंगत सैनिकों की पत्नियों की समस्याओं को सुनेंगे।
राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस के अवसर पर कल नीमच में प्रत्येक बच्चे को एल्बेंडाजोल की दवाई खिलवाकर कृमिनाशन किया जाना सुनिश्चित किया जाएगा। सीहोर जिले के विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा आगामी 14 सितंबर को नेशनल लोक अदालत का आयोजन किया जाएगा और मुरैना में प्रतिबंध के बावजूद भी क्वारी नदी रपटे के ऊपर चल रहे तेज बहाव के पानी में आवागमन के कर रहे ग्रामीणों पर रोक लगा दी है। आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।